हालो देख सकते हैं क्रूड की उपर और क्रूड का फिवाट पॉइंट मार्केट रेंज और क्रूड का पैटर्न क्या बना के रखा हुआ है अभी क्या पैटर्न फर्मिंग हो रहा है तो उसका उपर हम बात करेंगे और यह देख सकते है क्रूड डेली चार्ट तो रेक वर्ट पॉइंट है अच देख सकते है 5084 R1 5113, R2 5164, R3 5193, H1 5033, H2 5004, RS3 495T, और यह जो pivot point support and resistance लगाया हुए, यह मैंने pivot point लगाया हुआ है, तो इसमें देख सकता है 4 hour, तो जैसे पहले वीडियो में बनाया था, इसमें triple drop pattern forming हो रहा है, तो आप देख सकता है, triple drop first, second and third triple drop, तो इसका triple drop थोड़ा इसका उपर गिया, तो इसको आप देख सकता है, यह जो first point है यह और second point को मैंने connect किया, तो third point मिला, तो इसलिए थोड़ा चा उपर उसमें high create किया है, तो कोई-कोई trader सुचता है यहां पर जो इसको breakout किया हुआ है, है ना, तो breakout किया हुआ है, तो ऊपर जाएगा, actually यह pattern गलथ हो जाता है, अगर आपको यह पहले जो higher point उसको connect करके, त higher point निकाला और यहां पर weekly resistant line था, तो exactly उसका pass गया, उसका future market निचे आगया, तो बाद में आप देखेंगे, तो यहां पर निचे में supporting range मिला हमें, तो देख सकते हैं supporting range, तो मुझे लगता है यहां से अब अगर sell risk लेंगे, तो यहां से ज्यादा से ज्यादा ही धर्टागा पहले first supporting line, तो यहां पर supporting line लगा हुआ है, आपका 4971, तो market यहां तक आशकता है, और यहां पर चो lower logo connect कर गया, तो exactly वहां पर आया, साथ में भी एक moving average भी आया हुआ हुआ है, 50 का, तो यहां पर आके यहां पर supporting range मना के रखा हुआ है, तो मुझे लगता है, यहां तक market आशक trend में ही है, लेकिन आप trend का retracement point क्या है, तो डेख सकता है, retracement point up to 4971, तो अगर हमने 5 होने से भी add कर के देखेंगे, तो जैसे इसको एक हम wave बना ले था है, एक wave, तो इसमें देखेंगे तो आप 38, अगर यहां पर मैंने इसको reverse कर दिया, तो आप देख सकता है, यहां से lower point है, तो higher point को मैंने connect किया, तो exactly आप देख सकता है, यहां पर 61%, 50, 50 का बाद आप देख सकता है, 61% retracement level है, तो यह perfectly एक strong supporting range है, अगर आपने देखा, तो small time frame, जीशे 30 मिनित में देखेंगे, तो 30 मिनित में आप देख सकता है, यहां से 100 का supporting range मिला, तो यहां से थोड़ा भूट correction देख सकता है, जीशी यह lower high में, यह previous lower high में एक supporting resistance line है, तो यहां से correction देख सकता है, आप तो like 5090 या 51 range तक यहां थोड़ा correction देख सकता है, यह moving average 100 supporting range बनागे रखा हूँ है, 30 मिनिन में थोड़ा बहुत उपर जा सकता है, तो 5 मिनिन में देखेंगे, तो आप downtown place हुआ है, और यहां से, तो आप एक range बनाएंगे, जीसे, downtown range मैंने connect कर दिया यहां से, यह जो higher high point को, और इसमें lower low point को, मैंने connect कर दिया, ठीके, lower low point को खने करेंगे, तो देखेंगे, यहां तक market आज आ सकता है, एरां 4971, तक market आ सकता है, ठीके, अगर यहां पर आपने buy position लिया, तो आपको SL इसका उपर लेना पडेगा, जीसे, यहां 5-1, तो इसका उपर, at least 50, नी तो आ पहले swing point का high में भी लेसा क्ता है, जीसे, यह 70 point का अबब में होगा, और बुक पवित 90, अल्मस्त 1-2 और थोड़ा 1-2 भी होसा क्ता है, ठीके, तो I hope you enjoyed this video, if you like this video, please like and subscribe, thanks for watching.